हेलो दोस्तों कैसे वाप सब दोस्तों अगर आपने आरारबी एंटीपीसी और रेल्वे गुरूब डी का फॉर्म बराये तो इस वीडियो को अंता तक देखते रही है क्यूंकि रेल्वे भरती में आवेदन करने होले अब्वेर्तियों ने चार सवाल रेल्वे से पूछे है सबसे पहला सवाल आरारबी एंटीपीसी के सेवन फेस एकजाम के बारे में दूसरा सवाल आरारबी एंटीपीसी के आंसर की के बारे में और तीसरा सवाल आरारबी एंटीपीसी के सीबीटी टू एकजाम के बारे में और चाउता सवाल रेल्वे गुरूब डी के सीबीटी एक्जाम के बारे में तो इन चारों सवालों की जवाब आपको इस वीडियों में मिल जाएंगे दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो बहुत बड़ी ख़बर आईए RRB NTPC के Admit Card के संदर्व में या दोसो RRB NTPC का जो 7 Phase होना बागी है उसका Admit Card कप तक जार किया जागा इसके रिगार्डिंग बहुत बड़ी अपडेट है उसी के साथ साथ सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियों मिल जाएंगे RRB NTPC 2021 Admit Card for 7 Phase to be released soon जादोसो बहुत बड़ी अपडेट है और दोसो RRB Recruitment Board की ओर से चातरों के सभी सवालों के जवाब दे गए इंटरनल सोर्स के मात्यम से जैसा कि आप देख सकतो The RRB Recruitment Board will soon release the RRB NTPC Admit Card for the 7th Phase of the Entrance Examination जादोसो पूरी जान करें आपको मिलेगी अभी तक अपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं गया तो सबस्क्राइब करके बेल बटन पर क्लिक कर दीजे ताकि Railway वरती के संदर्भम है जब भी कोई नहीं अपडेट आएगी सबसे पहले आपको जान कर मिल जागी RRB की ओपिशल वेबसाट पर जाकर आप Railway NTPC का सिवन फेज का एडमिट का जल्दी डाउनलोड कर पाऊगे अपनी Login ID और Password की मदद से ज्यादोस और कैसे आपको अपना एडमिट का डाउनलोड करना है पूरी जानकरी विस्तार से आपको इस योड़ेब मिल जागी दरसल दोस्तों आप सभी को बता दिये अभी तक RRB NTPC के CBT First Exam के 6 फेजस ऑनलाइन मोट से कंपलेट हो चुके और जो अनतिम फेजस सात्वा फेज जो की होना बाकि है COVID-19 के सेकंड वेवाने से उसे रोक दिया गया था लेकिन अब RRB क्योर से 7 फेज कंड़ कराने की तयारी पूरी हो चुके है इसी जानकरी रेलवे रिकूट्मेंट बोर्ड के अधिकारी ने दिया दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो RRB NTPC के CBT First Exam के 7 फेजस के पोश्ट के माद्यम से नहीं वेजा जाएगा एकजाम सेंटर में आपको एडमिट कार्ड लेकर जाना है उसी के साथे साथ कलर पास्पोर्ट साइज फोटोग्राप आपको लेकर जानी है जो कि आपने रेजिस्ट्रेशन करते वक्त अपलोड किया था जिया दोस्तो उसी के साथ इसाथ आप सभी को बता दे एडमिट कार्ड में जो भी इस्ट्रक्शन दी गई होगी उसे आपको पढ़कर जाना है ताकि आप से कोई भी गलती ना हो पाए जिया दोस्तो उसी के साथ इसाथ आप सभी को बता दे दोस्तो जैसे ये RRB NDPC के CBT First Exam के 7th Face का Admit Card जारी होता है सबसे पहले आपको RRB की Official Website पर विजिट करना होगा और दोस्तो वहाँ पर आपको Login Page मिलेगा और वहाँ पर आपको Date of Birth की मदद से और Registration Number की मदद से अपना Admit Card डाउनलोड कर लेना है दोस्तो अब हम बात करते RRB NDPC के 7th Face Exam Date की जिहां दोस्तो आप में से कुछ चातर हैसे होंगे जिन्नोंने अभी तक RRB NDPC का CBT First Exam दिया होगा और वो CBT2 Exam की तयारी कर रहे होंगे या RRB NDPC के CBT First Exam के आंसर की का इंतजार कर रहे हैं तो दोस्तो आप सभी को इस वीडियो में पूरी जान कर मिल जाएगी कि RRB NDPC के CBT First Exam की आंसर की कब तक जारी की जाएगी यहां पर आप साब साब देख सकते हो RRB NDPC 7th Face की बात की जा रही है कि Second Week of July 2021 या दूसर जूलाई के Second Week में याने दूसरे सब्ता में RRB NDPC के CBT First Exam के 7th Face का आउजन किया जा रहा है और RRB NDPC का जो Admit Card है हो Before 10 Days of Exam याने के 10 दिन पहले आपके Admit Card जारी किये जाएंगे और दोस्तो उसी के साथे साथ आप सभी को बता दे RRB NDPC का जो CBT First Exam का आंसर की आएगा दोस्तो RRB NDPC की CBT First Exam पूरी तरह से Complete होने के एक महीने बाद RRB NDPC की आंसर की जारी की जाएगी याने कि अगस्त के अंतियम सब्ता तक RRB NDPC के CBT First Exam की आंसर की जारी होगी और उसके दो महीने बाद RRB NDPC का रिजल्ट जारी किया जाएगा और जैसे रिजल्ट जारी होता है उसके 15 दिन बाद CBT2 एक्जाम का आउजन कराएगा रेलिवे ग्रूप D एक्जाम अगस्त के अंतिम सब्ता से जारी होने की बात की जा रही है दोस्तों अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक निक है तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करना ना भूले